हम आया है सुंदर नर्सरी दिल्ली और यह सौथ यह आपको सीपी एरिया में इसका एंट्रिगेटर कैफे बाए लेगे इसका एंट्रिगेटर यह इसके यहां के एंट्रिटिकेट है जो कि 50 रुपीज इच है मैंने 4 टिकेट लिया है और की हम एंट्रिगेटर कर रहे हैं अब लाइटिंग मौल अच्छी है एंकी टाइमिंग जो है साफ से दस है तो हम सेवन धर्टी राउंड पहुंचे हैं अब लाइटिंग देख सकते हैं काभी सुन्दर लग लिए आइटिंग कैमरे में वह एक्श्वल इमिज नहीं आपाईगी जो हम गरिये लाइस से देखते हैं तो आश आप भी देख पाते हैं जरूर आएं काफी बीटिफल प मस्लाइटिंग की कमिया फॉंटेंच चल रहा है अब सामने देख सकते हैं एक पुरानी बिल्डिंग इमारत बनी गया और यह काफी सुन्दर एंवार्मेंट है यहांगा सिट आउट भी कर सकते हैं आप इस तरीके से बैठे हैं लोग यहां की गिरीन पी काफी अच्छे वे बना हुआ है और बीच में इस साइड में ग्रीन रिया दोनु साइड रास्ता है यहां पर लोग काफी सारे बैठे हुए और अपना पिक्निक स्वाट बना करके खाना वहां लाएं अपना खाना खारे हैं मज़े कर रहे हैं काफी संदर अन्वार्मेंट है यहां का फूड अगर ऐसे जगह पर फूड मिल जा तो मज़ा याज़ा है कि लोग यहां पर लाएं अपना खाना अपना डिनर कंप्लीट कर रहे हैं काफी सारी बैठे हुए हैं बैठे हैं यह सामने मारत काफी क्लोज आ गया आपको पास से दिखाता हूं इसको सुंदर गार्डन जो की आपका आपका कनोट प्लिस साइड की तरफ को पड़ती है जो मैं आपको इमारत दिखा रहा था वह आगे नजडीक आप आपसे देख सकते हैं अफी का बड़ा पार्क है यह सुंदर गार्डन काफी अच्छा गार्डन है लाइटिंग बहुँच्छी गिरिन्री बहुँच्छी और आप दिन में और अच्छा व्यूज आएगा अगर आप दिन में देखेंगे रात में में दूह वाद नहीं अबरी है फाट है यह वह अच्छा फाउंटैन है कि इस में लाइटिंग भी है और यह वरकिंग भी है आप सुंदर लग रहा है अबको आगे तक देख सकते हैं कि अपको व्यूम राइब रहा इसका लायटिंग के साथ पाउंटैन सैंट और यह अब नाइटिंग देख सकते हैं जाले सुन्दर लग रहे हैं कटे जी का ठाइब के चाहे ये का कुब के चाहे अरे ये निया दी दी करने दी करने का तो देखो ये करने का करने का नियरे में गुम है गुम और क्या निश्का दो दिख भी ने रिया दो जो आपके को बिल्दिंग ओल्ड बिल्दिंग देख सकते हैं और यह वी अपके लिएक सुन्जर एंवार्मेंट लेक भी है लाइट के साथ वह से इट्रेक्टिव लग रहा है अंटिक एंवर्मेंट कि इस्टों के लिए नहां आगे आजो सब हम सब आये हैं इस पार्क का नाम है करनी क्या है इस पार्क का नाम सुन्दर नर्सरी अगर देख सकते हैं पर लेक का पानी आ रहा है और यहां पर बतक्स बैटी हुई है जोड़ा इटिंक कितने किलियर नहीं होगा पर बहुत सुन्दर लग रहा है फ्लेश जल्ली हुई है फ्लेश तो डक्स है डक्स है यहां पर और बहुत ही ब्यूट्फिल लग रहा है इन्वार्मेंट इदीके अगया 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 आगया अगया यह देखो इस अगया अगया फ्लेश फोन आया था यह जोड़ी कहां पर होई है अगया फिन स्लोप है यह भी कफी सुन्बर लग रहा है अगया यह फिल्टर होके बाप्स चला जाता है बानी अब यह भी डक्स है अब इस अब लग रहा है इस यह कफी अट्रेक्टिव बनाया हुआ यह बसीटाउट बनाया हुआ और कपल्स भी आते हैं बहुत अच्छी है बहुत ही रोमेंटिक अविरमेंट है यहागा तो फैमिलीज भी है एटी परसेंट फैमिलीज है कपल्स 20 परसेंट ही आ रहे हैं और यह बहुत ही ब्यूटिफुल आप देख सकते हैं सामने कितना सुन्दर कि अगया है आप देख सकते हैं कितना ब्यूटिफुल है यह प्लीज पर यह बहुत ही रोमेंटिक लग रहा है आप देख सकते हैं इसको भस यह इसका एंड है और एंड में यह आप देख सकते हैं कितना सुन्दर नहोंने सुइंग पुल बनाया हुआ है इस लोप में दिया हुआ है पानी चल रहा है इसमें यह अपने आप और यह आप देख सकते हैं लास्ट में इतना ब्यूटिफुल फॉंटेन लगा हुआ है यहां से पानी जा रहा है और यह सारा इदर पर जा रहा है जो हम एक्जीट हो रहे हैं इस पार्क से सुन्दर पार्क सुन्दर निडश्री और एक्जीट का भी कभी ब्यूटिफुल जैसा नाम है जैसाओ सुन्दर निडश्री वैसे ही सुन्दर दिख्ती है आप घपाई ощॉपर और अपना डिनर ले के आए जानओं जैसे दस टाइपना अपना डिंनर शॉयért करें !! वागी नाँच और सिल भी कपल्ण है थि फेंड़ करें आक के बहुत है अच्छा आश्या टोर मेर ब् इस तो नहीं हाँ डिनर अपना एंज्वाइगर सकते हैं बहुती ब्यूटिफुल प्लेस है सो मुच रोमेंटिक एंवर्मेंट 50 रुपीज इसकी टिकेट है आएं और इस प्रकृतिक बढ़ियां पार्क का सुंदर यागदर्शन करें थेंक्यू, थेंक्स वर वाचिंग दिस वीडियो